तो आज का आर्टिकल है negative and positive crystals. Negative and positive crystals. Negative और Positive Crystals क्या होते हैं? पहले मैं आपको डायग्रामेटिकली समझा देता हूँ, और फिर उसके बाद हम ये थ्योरी पढ़ेंगे कि आपने लिखना कैसे है पेपर में। पहले आपको मैं थ्योरी मैं आपको वैसे ही समझा देता हूँ कि होते हैं क्या नेगेटिव और Positive Crystals. सो देखो, नेगेटिव क्रिस्टल वो होते हैं, पहले तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए that is जो ये वाला है, जो आपको पता है there are two types of rays होती हैं, एक होती है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे, एक होती है ऑर्डिनरी रे। जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे है वो एलिप्टिकल वेव फ्रंट बनाती है, जो मतलब जो एलिप्टिकल वेव फ्रंट है ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे फॉर्म करती है, और जो स्फेरिकल वेव फ्रंट है ये ऑर्डिनरी रे फॉर्म करती है, ठीक है। और ये भी पता है आपको, तो यहाँ पे भी जैसे कि ये एलिप्टिकल वेव फ्रंट है, तो एलिप्टिकल है तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे फॉर्म करती है, ये स्फेरिकल वाला ऑर्डिनरी रे फॉर्म करती है। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि ऑर्डिनरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फॉर्म कब होती है, जब कोई भी हमारे पास लाइट डबल रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे फॉल होती है तो दो दो रिफ्लेक्शंस फॉर्म होती है, एक होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक होता है ऑर्डिनरी रे, ठीक है। तो बेसिक्स ही आपको पता होना चाहिए कि ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे कौन कौन सी होती हैं और इनके वेव फ्रंट्स कैसे कैसे फॉर्म होते हैं। ओके, अब आते हैं टू टाइप्स ऑफ क्रिस्टल्स। एक होता है Positive Crystal, एक होता है negative crystal. Positive crystal, negative crystal. अब जब हमारे पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वेव मतलब जो एलिप्टिकल वेव फ्रंट है वो हमारे पास स्फेरिकल वेव फ्रंट के अंदर हो तो उसको हम कहेंगे Positive Crystal. और दूसरे केस में जब हमारे पास स्फेरिकल वेव फ्रंट हो, मतलब ऑर्डिनरी वेव हो, वो इनसाइड हो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के, तब हम कहेंगे उसको नेगेटिव क्रिस्टल। नेगेटिव क्रिस्टल में क्या होता है, जो ऑर्डिनरी रे होती है वो इनसाइड होती है और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बाहर होती है, और Positive Crystal में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अंदर होती है और ऑर्डिनरी बाहर होती है। और ये जि-, जितनी भी चीज़ें हैं it is along optic axis. Optic axis की बात कर रहे हैं। ऑप्टिक एक्सिस क्या होती है? ऑप्टिक एक्सिस वो लाइन होती है जिसके अलोंग जब हमारे पास ऑर्डिनरी वेव फ्रंट और स्फेरिकल वेव फ्रंट आपस में मीट हो रहे हैं दो पॉइंट्स पे, तो वो वाले जो दो पॉइंट्स होंगे उससे जो लाइन पास होती है वो ऑप्टिक एक्सिस लाइन होती है, ठीक है। तो there are two types of crystal, positive और नेगेटिव। और ये Positive और नेगेटिव क्रिस्टल्स आपको पता होना चाहिए कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी रे पे ही डिफाइन होते हैं। अब हम देखते हैं अपने एग्जाम में आपने लिखना कैसे है, कि एग्जाम में अगर आपको आएगी तो आपने डिफरेंस कैसे लिखना है। तो देखो नेगेटिव क्रिस्टल, पहले हम नेगेटिव क्रिस्टल की बात करते हैं। तो ये नेगेटिव क्रिस्टल बनाया हुआ है हमने। तो नेगेटिव क्रिस्टल में होता क्या है, the E ray travel faster than ordinary ray except along optic axis. एक और बात, इस केस में जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रे होती है वो फास्टर ट्रैवल करती है as compare to ordinary. Extra ordinary जो ये बाहर वाली है, ऑर्डिनरी ये अंदर वाली है। Extraordinary travel faster than ordinary ray.
Along except along optic axis का मतलब क्या है, जो ऑप्टिक एक्सिस है ना, ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग दोनों की वेलोसिटी सेम होती है, बट ऑप्टिक एक्सिस के अलावा इनकी जो वेलोसिटी होती है वो चेंज रहती है। मतलब जब ये ऑप्टिक एक्सिस के डायरेक्शन के अलोंग मूव करेंगे ना, तब इनकी वेलोसिटी सेम होगी। जब ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग मूव करेंगे इनकी वेलोसिटी सेम होगी, बट एक्सेप्ट उसके अलावा E ray travel faster than ordinary. Refractive index of E ray is less than the refractive index of ordinary ray. Means इस केस में refractive index of E ray is less than extra refractive index of ordinary ray. जो अब नेक्स्ट पॉइंट इस केस में, the spherical wave front lies inside the elliptical wave front. जो स्फेरिकल वेव फ्रंट है, यहाँ पे भी दिख रहा होगा आपको कि जो ये स्फेरिकल वेव फ्रंट है ये अंदर है और एलिप्टिकल वाला बाहर है। नेक्स्ट इज, इसकी एग्जांपल है कैलकाइट और टोरलेमाइन एंड रूबी एक्सेट्रा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है Positive Crystal। Positive Crystal में उल्टा होता है, ordinary ray, the velocity of ordinary ray is greater than the extraordinary ray except along optical axis. इस केस में the velocity of ordinary ray is greater than extraordinary ray. Ordinary बाहर है इस केस में, एक्स्ट्राऑर्डिनरी अंदर है। तो ऑर्डिनरी रे की वेलोसिटी ज़्यादा है x as compare to extraordinary ray. और इस, इसमें भी वही है, जब हम ऑप्टिक एक्सिस की बात करेंगे उसके अलोंग इनकी वेलोसिटी सेम होती है। इस केस में refractive index of ordinary ray is less than the refractive index of extraordinary ray. इस केस में उल्टा, refractive index of ordinary ray is less than refractive index of extraordinary ray except along optic axis. देखो जब भी हम बात करेंगे ना ऑप्टिक एक्सिस की, तो ऑप्टिक एक्सिस इस एक्सिस के अलोंग, ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग इनकी वेलोसिटी भी सेम होती है, extra ordinary and ordinary ray की ऑप्टिक एक्सिस के अलोंग इनकी वेलोसिटी भी सेम रहती है, इनका जो रिफ्लेक्टिव, रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है दोनों का वो भी सेम रहता है। In positive crystal E ray lies inside the spherical wave front, मतलब elliptical wave front lies inside the spherical wave front. इस केस में जो इलिप्सॉइड वेव फ्रंट है वो स्फेरिकल वेव फ्रंट के इनसाइड लाई करता है, दिख भी रहा है, the elliptical wave front lies inside the spherical wave front. और इसके एग्जाम्पल्स है क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज एंड रूटाइल। सो ये था the difference between positive and negative crystal. ये एग्जाम में जनरली रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चन। Thank you.